आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आवास विकास परिषद आगरा जोन के अधीन आने वाली तमाम संपत्तियों की नीलामी और आवंटन में एक भी आवंटी नीलामी में नहीं पहुँचा। इससे पहले जब नीलामी हुई थी तो उस समय काफी लोगों ने नीलामी में पहुंचकर लगभग सात करोड़ रुपए की संपत्ति खरीदी थी। इस बारे में सहायक आवास आयुक्त देश दीपक सिंह ने जानकारी दी।
उत्तर प्रदेश आवास एवं विकास परिषद के आगरा जोन में लगभग 150 संपत्तियों की नीलामी होनी थी, लेकिन अधिकारी दिन भर बैठे रहे, फिर भी इन संपत्तियों को खरीदने के लिए लोग नहीं पहुँचे। सर्दी ज्यादा होने की वजह से लोगों ने घर से बाहर निकलना उचित नहीं समझा। इस बारे में सहायक आवास आयुक्त देश दीपक सिंह ने जानकारी दी।
के नहीं थे टोकन और कोई भी आया नहीं आवेदक या कोई भी बोली बोलने के लिए उपस्थित नहीं हुआ, इसलिए आज कोई भी नीलामी नहीं हो पाई, कोई भी आवंटन नहीं हो पाया। अब पिछली नीलामी में काफ़ी हमारे मकान और भूखंड निकल गए थे और वर्तमान में इच्छुक क्रेता नहीं रहे होंगे, इसलिए नहीं आया।
पूरे जोन में आवासीय प्लॉट, फ्लैट्स, कमर्शियल की लगभग 150 संपत्तियाँ थीं। इससे पहले भी नीलामी हो चुकी है। उस नीलामी में लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लेते हुए लगभग सात करोड़ से ज्यादा की संपत्ति खरीदी थी। आगरा जोन में मैनपुरी, शिकोहाबाद, फिरोजाबाद, आगरा में सिकंदरा योजना, ट्रांस यमुना फेज वन और टू, कमला नगर, मथुरा, हाथरस, अलीगढ़, कासगंज में लगभग 150 संपत्तियों की नीलामी होनी थी। बहरहाल आवास विकास के नए सहायक आवास आयुक्त देश दीपक सिंह का पूरा प्रयास है कि इन संपत्तियों को जल्द से जल्द विक्रय किया जाए। सी न्यूज के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।